लब्य वेवस्ता अध्याए 25 लब्य वेवस्ता अध्याए 25 साथवे वर्ष और पचासवे वर्ष के विश्राम खालों की विधी। फिर यहवा ने सीनय परवत के पास मूसा से कहा, इसरायलियों से कहा कि जब तुम उस देश में प्रवेश करो, जो मैं तुम्हें देता हूँ, तब भूमी को यहवा के लिए विश्राम मिला करे। 6 वर्ष तो अपना-पना खेत बोया करना, और 6 वर्ष अपनी अपनी दाह की बारी छाट छाट कर देश की उपज एकटी किया करना, परंतु 7 वर्ष भूमी को यहवा के लिए परम विश्राम काल मिला करे। उसमें न तो अपना खेत बोना और न अपनी दाह की बारी छाटना, जो कुछ काटे हुए खेत में अपने आप से उगे उसे न काटना, और अपनी बिन छाटी हुई दाखलता की दाखों को न तोडना, क्योंकि वह भूमी के लिए परम विश्राम का वर्ष होगा, और भूमी के विश्राम काल ही की उपच से तुमको और तुम्हारे दास तासिकों और तुम्हारे साथ रहने वाले मजदुरों और परदेश्यों को भी भोजन मिलेगा, और तुम्हारे पश्यों का और देश में जितने जीव जंतु हो उनका भी भोजन भूमी की सब सातो विश्राम वर्षो का यह समय उन्चास वर्ष होगा। तब सात्वे महिने के दस्वे दिन को अर्थात प्रायस्चित्ति के दिन जैजेकार के महाशब्द का नरसिंगा अपने सारे देश में सब कही भुकवाना और उस पचास्वे वर्ष को पवित्र करके मानना और पासियों के लिए छुटकारे का प्रचार करना वह वर्ष तुम्हारे यहां जुबली कहलाए उसमें तुम अपनी अपनी निजभूमी और अपने अपने घराने में लौटने पाओगे तुम्हारे यहां वह पचासवे वर्ष जुबली का वर्ष कहलाए उसमें तुम नब इन छाटी हुई दाखलता की दाखों को तोड़ना, क्योंकि वह जो जूबली का वर्ष होगा, वह तुम्हारे लिए पवित्र होगा, तुम उसकी उपज खेथी में से लेके खाना, इस जूबली के वर्ष में तुम अपनी अपनी निजभूमी को लटने पाऊगे, और यदि तुम अपने भाईबंधु के हाथ कुछ बेचो, वह अपने भाईबंधु से कुछ मोल लो, तो तुम एक दूसरे पर अंधेर न करना, जूबली के पीछे, जितने वर्ष बीते हो, उनकी गिंती के अनुसार दाम ठेरा के एक दूसरे से मोल लेना, और शेश वर्ष की उपज के अनुसार वह तेरे हाथ पेचे, जितने वर्ष वह रहे, उतना ही दाम पढ़ाना, और जितने वर्ष कम रहे, उतना ही दाम घटाना, क्योंकि वर्ष की उपज जितनी हो, उतनी ही वह तेरे हाथ बेचेगा, और तुम अपने अपने भाईबंधु पर अंधेर अपने परमिश्वर का भय मानना, मैं तुम्हारा परमिश्वर यहवा हूँ, इसलिए तुम मेरी विधियों को मानना और मेरे नियमों को समझभूच कर चलना, क्योंकि ऐसा करने से तुम उस देश में निडर बसेर होंगे, और पृत्वी अपनी उपज उपचाया करेगी, औ तुम पेट भर खाया करोगे, और उस देश में निडर बसेर होंगे, और यदि तुम कहो कि साथवे वर्ष में हम क्या खायेंगे, न तो हम बोएंगे, न अपने खेत की उपज इकटी करेंगे, तो जानो कि मैं तुमको छटवे वर्ष में ऐसी आशिश दूँगा, कि भू भूमी की उपज तीन वर्ष तक कामाएगी, तुम आठवे वर्ष में बोगे और पुरानी उपज में से खाते रहोगे, और नवे वर्ष की उपज जब तक न मिले, तब तक तुम पुरानी उपज में से खाते रहोगे, भूमी सदा के लिए तो बेची न जाए, क्योंकि भूमी मेरी है और उसमें तुम परदेशी और बहारी होगे लेकिन तुम अपने भाग के सारे देश में भूमी को छुड़ा लेने देना। यदि किसी मनुष के लिए कोई छुड़ाने वाला न हो और उसके पास इतना धन हो कि आप ही अपने भाग को छुड़ा ले सके तो वहां उसके बिकने के समय से वर्षों की गिंती करके शेश वर्षों की उपच का दाम उसको जिसने उसे मोल लिया हो फेर दे तब वहां अपन निज भूमी का अधिकारी हो जाए परंतु यदि उसके इतनी पुंजी न हो कि उसे फिर अपनी कर सके तो उसकी बेची हुई भूमी जुबली के वर्ष तक मोल लेने वालों के हाथ में रहे और जुबली के वर्ष में छुड़ जाए तब वहां मनुष्य अपनी निज पनाहवाले नगर में बसने का घर बेचे तो वहां बेचने के बाद वर्ष भर के अंदर उसे छुड़ा सकेगा अर्थात पूरे वर्ष भर उस मनुष को छुड़ाने का अधिकार रहेगा परंतु यदि वहां वर्ष भर में न छुड़ाए तो वहां घर जो शहर पनाहव परन्तु बिना शहर पना के गाओ के घर तो देश के खेतों के समान गीने जाए, उनका छुडाना भी हो सकेगा, और वे जुबली के वर्ष में छूट जाए, और लेवियों के निजभाग के नगरों के जो घर हो, उनको लेविय जब चाहे तब छुडाए, और यदि कोई लेविय अपना भाग न छुडाए, तो वह बेचा हुआ घर, जो उसके भाग के नगर में हो, जुबली के वर्ष में छूट जाए, क्योंकि इसराइलियों के बीच लेवियों का भाग उनके नगरों में वेघर ही है, और उनके नगरों की चारो और की चराई की भूमी बेची न जाए, क्योंकि वह उनका सदा का भाग होगा, फिर यदि तेरा कोई भाई बंधु कंगाल हो जाए, और उसकी दशा तेरे सामने तरस योग्य हो जाए, तो तू उसको संभालना, वह परदेशी वा यात्री की नाई तेरे संग रहे, उससे ब्याज वा बढ़ती न लेना, अपने परमिश्वर का भय मानना, जिससे तेरा भाई बंधु तेरे संग जीवन निर्वाह कर सके, उसको ब्याज पर रुपया न देना, और न उसको भोजनवस्तु लाप के लालच से देना, मैं तुम्हारा परमिश्वर यहवा हूँ, मैं तुम्हें कनान तेश देने के लिए और तुम्हारा परमिश्वर ठहरने की मनस से तुमको मिस्र देश से निकाल लाया हूँ, फिर यदि तेरा कोई भाई बंधु तेरे सामने कंगाल होकर अपने आपको तेरे हाथ बेच डाले, तो उससे दास के समान सेवा न करवाना, वह तेरे संग मजदुर वा यात्री की नाई रहे, और जूबली के वर्ष तक तेर बच्चों समय तेरे पास से निकल जाए, और अपने कुटुम्ब में और अपने पित्रों की निजभूमी में लवट जाए, क्योंकि वे मेरे ही दास है, जिनको मैं मिस्र देश से निकाल लाया हूँ, इसलिए वे दास की रीती से न बेच जाए, उस पर कठोरता से अधिका न करना, अपने परमिश्वर का भहे मानते रहना, तेरे जो दास दासिया हो, वे तुम्हारी चारों और की जातियों में से हो, और दास और दासिया उन्ही में से मोल लेना, और जो यात्री लोग तुम्हारे बीच में परदेशी होकर रहेंगे, उन में से और उनके घरानों उनमें से भी जो तुम्हारे पास हो और जो तुम्हारे देश में उत्पन हो उनमें से तुम दास और दासी मोल लो और वे तुम्हारा भाग ठेरे और तुम अपने पुत्रों को भी जो तुम्हारे बाद होंगे उनके अधिकारी कर सकोगे और वे उनका भाग ठेरे उनमें से तुम सदा अपने लिए दास लिया करना, परंतु तुम्हारे भाई बंधु जो इसराइली हो उन पर अपना अधिकार कठोरता से न जताना, फिर यदि तेरे सामने कोई परदेशी वा यातरी धनी हो जाए और उसके सामने तेरा भाई कंगाल होकर अपने आपको तेरे सामने उस परदेशी वा यातरी वा उसके वंश के हाथ बेच डाले और उसके बिग जाने के बाद वह फिर छुड़ाया जा सकता है, उसके भायों में से कोई उसको चुड़ा सकता है, वा उसका चाचा वा चचेरा भाई तथा उसके कूल का कोई भी निकट कुटुम भी उसको अपने मोल लेने वाले के साथ अपने बिखने के वर्ष से जुबली के वर्ष तक हिसाब करें, और उसके बिखने का दाम वर्षों की गिंति के अनुसार हो, अर्थात वह दाम मजदुर के दिवसों के समान उसके साथ होगा, यदि जुबली के बहुत वर्ष रह जाए, तो जितने रुपए से वह मोल लिया गया हो, उन में से वह अपने छुडाने का दाम उतने वर्षु के अनुसार फेर दे। और उसका स्वामी उस पर तेरे सामने कठोरता से अधिकार न जताने पाए। और यदि वह इनृतियों से छुडाया न जाए, तो वह जुबली के वर्ष में अपने बालबच्यों समेत छूट जाए। क्योंकि इस्राइली मेरे ही दास है, वे मिस्र देश से मेरे ही निकाले हुए दास है, मैं तुम्हारा परमेशुर यहवा हूँ। क्योंकि अज़िते पास है क्योंकि अंग।